दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ दर्सन गोपस का रिव्यू जी हाँ दर्सन गोपस गोपस एक बज़र फ्रैनी सेवन शीटर का रहा है जिसकी प्राइजडेंट चार लख बीज़जार से साथ लख के बीच में जाती है इसमें आपको बारसो सिसी का इंजन मि लाव है इसमें आपको फीचर्स लाइक और विंडो मैनुल एसी सेंटर लॉकिंग और आउडियो सिस्टम भी विद यूस भी कनेक्टिविटी में मिलता है इस कार का डिजन काफी सिंपल और डिसेंट है लेकिन इसके इसमें आलोई विल्स नहीं है इसके सेफटी फीचर्स में आपको ड्राइवर एरबैग एबीएस एबीडी और ब्रेक असीट्स मिल जाता है दोस्तों और डट्सन गो प्लस एक वैल्यू फॉर मनी कार है जो एक फैमिली काफी सूटेबल फैमिली में काफी एक अच्छी कार है अगर आपको स्पेस और फ्यूल एफिचेंसी की पर भी काफी वेल हैं इसके स्टेरिंग काफी लाइट है जिससे आपको सीटी ड्राइविंग में काफी एक अच्छा लगेगा सीटी में ड्राइव करते हैं काफी अच्छा इसका का मैलेज भी काफी इंप्रैसिव है दोस्तों जो और आपको हाईवे पर 90 किलोमेटर या 20 और सीटी में 15-16 की एवरेज माइलेज दिये देता है दोस्तों डेट्सन गो प्लस का कंपेडिशन है मरतवी सुजुकी एको और रिनॉल्ट रिबर लेकिन इस कार का कंपेरिजन में डेट्सन गो प्लस काफी एफोडेबल है यह बाग क्यों के मकाबले काफी एक अच्छे करें दोस्तों तो आप इस कार के लिए जरूर जाएं अब एक पर जरूर ट्राइक करें डेट्सन गो प्लस इस कार का मेंटेनस कोश्ट की सर्वीश सेंटर्स भी काफी एसेशिबल है इस कार में इस कार की रिसल वैल्यू भी काफी डिसंड है जिससे आपको बेचने के तो आपके लिए Datsun Go Plus को consider करना चाहिए कफी एक अच्छा option हो जाएगा वैसे Datsun Go Plus की drawback की बात करें तो इसका build quality average सा है बहुत जागा नहीं है इस car में door panels और dashboard का material quality normal सा ही है और cabin में noise insulation भी काफी कम है इसके इलावा इस car की safety rating भी average ही है और इसमें end cap crash test नहीं किया गया है क्योंकि अगर end cap crash test होता भी तो लगबख zero से one star की rating ही आती होंगि जिस price range में ये गाड़ी मिल रही है तो उसी साब से इस car के बारे में जादा जानकारी के लिए आप डर्सन की official website try कर सकते हैं दोस्तों या तो आप डर्सन के जो nearest dealership हैं वहांसे आप ये second hand गाड़ी ले सकते हैं क्योंकि नए गाड़ी आनी यह बंद हो चुकी है मुझे उमीद है कि आपको हमारे review अच्छा लगा होगा पसंद आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक कर लें दोस्तों तो दोस्तों एक डेट्सन को प्लस आपको new तो मिले के नहीं वैसे second hand rate प बहुत ज्यादा पसंद भी नहीं है लेकिन रेट के हिसाब से दोस्तों देखा जाए तो यह आपको दो तीन लाख में दोड़ाए लाख में अराम से मिल जाएगी क्योंकि अभी यह डर्सन को प्लस बंद हो चुकी है लेकिन प्राइस में आपको second hand market में आपको आसानी से मि व्यू जी हां डर्सन गो प्लस एक बजर फ्रैनी सेवंटेटर का रहा है जिसकी प्राइजरेंट चार लख भी जज़ार से साथ लाख के बीच में जाती है इसमें आपको बार सो सीची का इंचन मिलता है जो 68 होर्स पावर देता है 104 नूडम्ट की टॉर्क के साथ इस कार का इंटिरियर काफी स्पेशी जाए थार्ड रोर सीच को फोल्ट करके आप और भी जादा स्पेश क्रियाट कर सकते हैं इसके इलावा इसमें आपको फीचर्स लाइक और विंडो मैनूल एसी सेंटर लॉकिंग और आउडियो सिस्टम भी विद यूस भी कनेक्टिविटी में मिलता है इस कार का डिजन काफी सिंपल और डिसेंट है लेकिन इसके इसमें अलोई विल्स नहीं है इसके सेफटी फीचर्स में आपको ड्राइवर एर बैग एबियस एविडी और ब्रेक असीट्स मिल जाता है दोस्तों और अच्छा अच्छा अप्शन हो सकता है आपके ल दोस्तों इसकार का सस्पेंशन काफी कम्फेडेवल है और पोध ओठ होल्स और बंप्स पऩाफी काफी राईड है इसके स्टेरिंग काफी लाइट लाइड है जिस में आपको सिटि ड्राइविंग में काफी एक अच्छा लगेगा सीटी में ड्राइब करते हैं काफी अच्छा इसका माइलेज भी काफी इंप्रेसिव है दोस्तों जो और आपको हाइवे पर 90 किलोमेटर या 20 और सीटी में 15-16 की एवरेज माइलेज दे देता है दोस्तों डर्सन गो प्लस का कंपेडिशन है मरतवी सुजुकी एको और रिनॉल्ट रिबर लेकिन इस कार का कंपेरिजन में डर्सन को काफी एफोडेबल है यह पाक्यों के मुकाबले काफी एक अच्छे रेट में मिलती है दोस्तों तो आप इस कार के लिए जुरूर जाएं आप यह जरूर ट्राइकर दर्सन गो प्लस इस कारका मेंटेनमस कोश्ट काफी लोग है और दर्सन की सर्विस थैंटर्स भी काफी एससिबल है इस कार में इस कार की रिसले वेल्यों पी काफी डिसेंड है जिससे आपको बेचने के बाद भी अच्छा रिटन मिल सकता है औरल प्लस रिलियेबल कार है जो आपको value for money experience प्रवाइड कर सकता है अगर आपको एक budget friendly 7 जिटर कार की जोरत है तो आपके लिए Derson Go Plus को consider करना चाहिए कफी एक अच्छा option हो जाएगा वैसे Derson Go Plus की drawback की बात करें तो इसका build quality average सा है बहुत जाएगा नहीं है इस कार में इस कार में डोर पैनल्स और डैश्बोर्ट का मेटियर क्वालिटी नॉर्मल सा ही है और कैपिर में noise insulation भी काफी कम है इसके इलावा इस इस कार की safety rating भी average ही है और इसमें endcap crash test नहीं किया गया है क्यूंकि अगर endcap crash test होता भी तो लगबख zero से rating ही आती है क्योंकि जिस प्राइज में गाड़ी मिल रही है तो उसी साब से इस कार के बारे में जादा जानकारी के लिए आप डर्सन की official website ट्राई कर सकते हैं दोस्तों या तो आप डर्सन के जो nearest dealership हैं वहां से आप यह second end गाड़ी ले सकते हैं क्योंकि नए गाड़ी आनी यह बंद हो चुकी है मुझे उमीद है कि आपको हमारे review अच्छा लगा होगा पसंद आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक कर लें दोस्तों तो दोस्तों यह एक डे ले सकते हैं ट्राइ कर सकते हैं अब रहाल मुझे तो यह गाड़ी ठीक ही लगी बहुत जादा पसंद भी नहीं है लेकिन रेट के हिसाब से दोस्तों देखा जाए तो यह आपको दो तीन लाख में दो ड़ाए लाख में अराम से मिल जाएगी क्योंकि अभी यह टर्सन गो लेखा झाल से हित जाएगी क्योंकि अभी बहात है अिक कु requis期 है like och टो कर से घाएगी कि यहाजिक हुआ है झढ़ीन था श्या ऑनन कार फज्द दोस्तों, कि अवाज बहाते हैं औो टोस्तु जाँ हम इसे हुआ है खशीश हैं थारके हैं वारके हम ह फज़ हैं